हेई गाईज मैं हूँ इशान और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीरप्पन के फाइनेंशियल सिस्टम के बारे में दोस्तों इस वीडियो को बनाने का कारण ये हुआ के एक इशान LLB चैनल का रेगुलर वीवर है अतुल घंश्याम उन्होंने तीन दिन पहले एक इमेल किया और कहा के वीरप्पन की लाइफ काफी इंटरेस्टिंग लाइफ थी तो आप वीरप्पन की लाइफ के किसी भी एक फैक्ट पर एक वीडियो बना दीजिए पहले तो मैंने उस मेल पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया लेकिन जब उन्होंने तीन दिन तक लगतार यही इमेल किये कि वीरप्पन के किसी एक फैक्ट पर एक वीडियो बना दीजिए तब मैंने वीरप्पन के बारे में पढ़ा तो मुझे उसके लाइफ के बारे में काफी ऐसे इंटरस्टिंग फैक्ट पता चले जो के लोगों को जरूर जानने चाहिए तो ऐसा ही एक फैक्ट है उसका फाइनेंशियल सिस्टम तो आज किस वीडियो में हम वीरप्पन के फाइनेंशियल सिस्टम के बारे में बात करेंगे चलिए शुरू करते हैं चंदन की तसकरी करने वाले वीरप्पन को एक ऐसे बेरहम अपराधी बेरहम क्रिमिनल के तौर पे जाना जाता है जिसके हाथ अपने रास्ते में आने वाले किसी भी शक्स की हत्या पर कापते नहीं थे भले ही वो शक्स उसकी अपनी बेटी ही क्यों न हो हाला कि ये बहुत ही कम लोगों को पता होगा कि वीरप्पन बेरहम अपराधी बेरहम क्रिमिनल होने के साथ-साथ ही एक शातीर और इंटेलिजेंट बैंकर भी था एक ऐसा बैंकर जिसने अपने पैसों को ऐसे छिपा कर रखा कि मरने के करीब 17 साल के बाद भी दो राज्यों का विशेश पुलिस दस्ता यानि स्टीएफ आज तक उसको नहीं खोच पाया है उसे 2004 के अक्टूबर महिने की 18 तारिक को पुलिस के विशेश दस्ते ने मार गिराया था जानते हैं विरप्पन के फाइनिंशियल सिस्टम के बारे में विरप्पन का खात्म करने वाले पुलिस अधिकारी विजे कुमार ने चंदन तसकर पर एक किताब लिखी थी विरप्पन चेंजिंग दा बिरिगेंड नाम की इस किताब में विजे कुमार ने विरप्पन से जुड़े के ने और पुराने पहलों पर रोशने डाली इसी में उसके 30,000 करोड रुपे के खजाने और उसे छिवाने के तरीकों के बारे में कई लोगों के हवाले से लिखा गया है जिससे ये जाहिर होता है कि विरप्पन एक शातिर बैंकर भी था और बैंकिंग करने का उसका अपना खास तरीका भी था जिस सत्यमंगल की जंगल में लोग दिन के उजाले में भी जाते हुए डरते थे उसी जंगल को विरप्पन ने अपना समराज्य बना लिया था उसी जंगल में विरप्पन की अपनी सर्विस भी चलती थी यहां बैंक की ब्रांचेस का काम गुफाए और पेड़ों के तने क्या करते थे विरप्पन जंगल की गुफाओ और पेड़ों के तनों के नीचे अपनी काली कमाई को छिपा के रखता था जंगल के अंदर ही विरप्पन का अपना बैंकिंग नेटवर्ट था जरुवत के समय उसका कोई अपना आग्मी आकर उसे पैसे देता था जिन लोगों ने विरप्पन का इंटर्वी लिया था उसमें तमिल मैगजीन, नक्कीरन के एडिटर और गोपाल का नाम भी आता है गोपाल ने एक बार मीडिया को बताया था कि विरप्पन अपनी कमाई को बड़ी हिफासद से रखता था जंगल के बीचों बीच के जगा बड़े बड़े गड़े खोदे जाते थे और उनके भीतर अनाज के बीच में 500,000 के नोटों के बंडल पॉलीधीन में बंद करके दबा दिये जाते थे विरप्पन को सत्या मंगल के जंगल के चप्पे-चप्पे की जानकारी भी थी विजे कुमार के मुताबिक वो जहां भी गड़े खोद कर पैसे दबादा था उस जगा पहचान के लिए अपने कीवर्ड में कोई ना कोई निशान, कोई ना कोई मार्क जरूर छोड़ता था जिससे उसे बाद में पता चल सके विरप्पन ये उसके कुछ खास लोग ही से पहचानते थे और यही लोग जरूरत के समय पैसे विरप्पन के पास पहुँचा देते थे विरप्पन फिरोती के साथ-साथी, चंदन और हाती के दातों की तसकरी क्या करता था इसके जरीए उसने बेशुमार दौलत जमा करी थी स्टीएफ की रिपोर्ट के मताबिक ये दौलत 25 से 30,000 कोर्ड रुपए के बीच मारी जा रही है सारे पैसे को विरप्पन ने अपने खास स्टाइल में जंगल में मिट्टी के नीचे दबा की रखा था 18 ओक्टूबर 2004 को इनकाउंटर में विरप्पन को मार गिराया गया था इसके बाद स्पेशल टास्पोर्स यानि स्टीएफ ने खजाने के तलाश शुरू कर दी थी हाला कि अब तक स्टीएफ के हाथ कुछ भी नहीं लगा विरप्पन के सिर पर शुरूआत में 15 लाग रुपए का इनाम था 2002 में करनाटक के ततकालीन किर्शी मंत्री एच नागपपर की हत्या के बाद विरप्पन पर ये इनाम बढ़ा के 5 करोड रुपए कर दिया गया था साल 2000 में विरप्पन ने कनल फिल्मों के सुपरिशार राजकुमार को किर्नेप कर लिया था और रिहाई के बदले सरकार को 40 करोड रुपए की फिरोती देनी पड़ी थी तो दोस्तों ये विरप्पन की लाइफ के कुछ फैक्ट्स हैं इसके लावा भी विरप्पन की लाइफ काफी इंटरेस्टिंग लाइफ थी काफी फैक्ट्स हैं उसकी लाइफ में जो हमें जानने चाहिए अगर आपको भी ऐसे कोई फैक्ट पता है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं इसके लावा अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करिए और अगर आपने अभी तक हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अभी सबसे पहले हमारी YouTube चैनल को सबस्क्राइब करिए